लांजी शेदर में चोरी की बड़ी वारदात सामने आई है जागराम सत्तु जरे से बोद्रा के बीच 11 केवी केबल की तार चोरी की घटना MPEB कनिस्ट अभियनता के संग्यान में आई सिकात के बाद पुलीस ने मामला में शंग्यान में लेती विए चोर को धर दबोचा है और उनके पास से लगबग धाई लाग रुपई का केवल और मोटर साइकल सहीद कूल चार लाग का मस्रू का बरामत की मेरे को पिविटी जी काम के ठेकेदार प्रदी सेवास्तों के जो लड़के काम परें उसे कुछ आखा है यह तुम्हारा पास यहां से कोई तार चोरी होते हो देखे जा रहा था हमने उसको पिछा गया लेकिन गाड़ी लेके भाग गया फोटो हमने उठाए और इस फोटो मेरे को दिखाँ उने फटो दिखा है उसके उपराण में ने करफनना महादर बालाहाया इस सम्मर्ण में अब तरब बूलय गया कि आप से इकरवब्रे कानने आप फाने चलेगा तो मैं इस सम्मर्ण में थाने में एकर करने आया था बता दे कि पुलीस ने ग्राम विसोनी निमासी सोहेल पिता सकील खान उम्र बीसवर्थ और राकेश पिता राजकुमार साउ उम्र चोबीसवर्थ निमासी आमगा रोडलांजी को दर्दबोजा चोरी की वारदात करने के बाद सोहेल खान के द्वारा राकेश साउ को चोरी का माल बेचा करता था जहां से पुलीस ने ढाईला के माल के साथ ही चोरी में प्रियोग की गई मोटर साइकल को भी परामत किया है आरोपियों के खिलाब पुलीश थाना लाजी में धारा 3032 भारती नयाय सहीता और धारा 3172 का प्रकरण पंजिबत किया गया है इस मामले में SDP सत्तेंद्र घंगोरिया ने गहन जानकर इसाजा की तो वहीं कनिष्ट अभियन तक अभी बयान सामने आया है लाजी से आसीज भंडार कर अधिक वैक की सोहल खान जिसने आज जो है लाइन चोरी किया था वायर चोरी किया था रोष्र में राकेश शाओ को वहायर भीचाब यह मासे सुखेब दिशाओ विष्वनी के रहने वाले और राकेश शाओ जो है वो आमना और रोड लाइन लीट देख़ें कितने मातरों है असल ये करीब टोटल मिला कि इनका धाई लाग का जो है भायाज चोरी हुआ था और जो जिस वहान का प्रयोग किया था इनोंने वहान को भी जब्द किया है आप देख रहे हैं वालाद भात खबर बर कर दो भ्रप शक्तिक भूका स्थ कर दो अ कर दो नहीं है